नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर के 2021 तक हमारे देश में जो भी सरकारी योजनाएं लॉन्च की गई हैं उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चाहे आप किसी भी प्रकार के Group D एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर ग्रुप ए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी के लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम जिन भी टॉपिक को डिस्कस करते हैं उससे जो भी प्रश्न आपके पहले की परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं उन प्रश्नों का लाइव टेस्ट होता है Unacademy के ऊपर। तो अगर आपने मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी Unacademy प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप मेरी Unacademy पर क्लासेज को अटेंड कर सकते हैं। क्लासेज की खास बात यही है कि इसमें हम लोग उन प्रश्नों को डिस्कस करते हैं जो कि आपके किसी न किसी परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। और इसके अलावा Unacademy के ऊपर आपको बहुत सारे बेस्ट एजुकेटर मिलेंगे। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी एक सिस्टमेटिक वे में हमारे देश के बेस्ट एजुकेटर की मदद से करना चाहते हैं तो आप Unacademy का कोर्स भी यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, जब भी आपको कोई कोर्स परचेज करना हो तो सिंपली यूज करिएगा कोड KV10, इससे आपको 10% का तुरंत मिलेगा डिस्काउंट। लेकिन अगर आप Unacademy के किसी भी कोर्स पर मैक्सिमम डिस्काउंट चाहते हैं, यानी कि 25 से 30% तक का डिस्काउंट चाहते हैं, तो आप सिंपली इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और Unacademy के जितने भी कोर्सेज हैं उनके ऊपर मैक्सिमम डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। देखिए, यहाँ पर जो हमारी योजनाएं हैं उनको हमने दो भागों में बांट रखा है। कुछ योजनाएं जो हम लोग शुरू में डिस्कस करेंगे वो आपके 2014 के पहले की हैं, और ध्यान रखिएगा 2014 के पहले की भी जो केंद्र सरकार की योजनाएं हैं उनसे भी आपकी परीक्षाओं में बहुत बार प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पहले हम लोग 2014 के पहले की जो योजनाएं हैं उनको डिस्कस करेंगे और उसके बाद में 14, 15, 16, 17 जो आपके ईयर वाइज स्कीम है उनको करेंगे डिस्कस। तो चलिए पहले शुरुआत करते हैं एमपी लैड्स स्कीम से। क्या है ये? देखिए, इसका पूरा नाम होता है member of parliament local area development scheme. क्या होता है इसमें? तो इसमें हमारे देश में जो भी सांसद होते हैं उन सांसद को 5 करोड़ रुपए दिए जाते हैं हर साल। क्या करने के लिए? तो इनको ये 5 करोड़ रुपए इसलिए दिए जाते हैं जिससे ये अपने एरिया को डेवलप कर सकें। हालांकि ज़्यादातर सांसद खुद को ही डेवलप करते हैं और ये पैसा ये बचा करके रखते हैं, फिर चुनाव में इसका यूज करते हैं आखिरी के सालों में। लेकिन परीक्षा के दृष्टिकोण से आपको ध्यान रखना है कि 23 दिसंबर 1993 को ये स्कीम शुरू की गई थी ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा, और उसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में इसका जो संचालन है वह सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के द्वारा किया जा रहा है। तो बस आप ध्यान रखेंगे, एमपी लैड्स स्कीम इसका नाम है।
अगली योजना है पीएम पोषण योजना। तो आप सभी ने पढ़ा होगा मिड डे मील स्कीम के बारे में, जो कि उन्नीस सौ पंचानवे में उस समय के जो हमारे पीएम थे पीवी नरसिम्हा राव, उनके द्वारा शुरू की गई थी। शिक्षा मंत्रालय के द्वारा इसे संचालित किया जाता है और पिछले साल यानी कि सितंबर 2021 में इस स्कीम का नाम बदल करके पीएम पोषण योजना रख दिया गया है। तो ध्यान रखेंगे, जो आपकी मिड डे मील स्कीम हुआ करती थी उसी का नाम अब रखा गया है पीएम पोषण योजना। क्या होता है इसके अंतर्गत? तो इसके अंतर्गत जब भी हमारे स्कूल खुले होते हैं तो उस दौरान प्राइमरी और अपर प्राइमरी क्लास के जो बच्चे होते हैं आपके गवर्नमेंट गवर्नमेंट एडेड स्कूलों में, वहाँ पर उनको लंच प्रोवाइड कराया जाता है, यानी कि दोपहर का खाना उनको मिलता है। और ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। अगली योजना है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्ध पेंशन योजना। तो ये जो हमारे स्कीम है ये शुरू हुई थी 1995 में। कब शुरू हुई थी? 1995 में ये शुरू हुई थी। और 60 वर्ष से जो भी अधिक आयु के वृद्ध व्यक्ति होते हैं उनको 600 से 1000 रुपए की मासिक पेंशन यहाँ पर दी जाती है। तो बस आपको ध्यान रखना है कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्ध पेंशन योजना के अंतर्गत 600 से 1000 रुपए तक की मासिक पेंशन दी जाती है। अब बात करेंगे पीएम ग्रामीण सड़क विकास योजना की। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्कीम है। पंद्रह अगस्त वर्ष 2000 को इसको शुरू किया गया था। उस समय के जो हमारे पीएम थे अटल बिहारी वाजपेयी जी। उद्देश्य क्या था? तो उद्देश्य यही था कि जो हमारे गांव की सड़कें हैं उनको हम लोग और बेहतर बनाएं। आपने देखा होगा कि अब गांव की जो सड़कें हैं थोड़ी बहुत बेहतर होने लगी हैं, तो इसके लिए श्रेय दिया जाता है पीएम ग्रामीण सड़क विकास योजना को, और इसको शुरू किया था पीएम अटल बिहारी वाजपेयी जी ने। अब बात करते हैं अंत्योदय अन्न योजना की। किसकी? अंत्योदय अन्न योजना की बात करें तो यह जो स्कीम है उसको भी शुरू किया था पीएम अटल बिहारी जी ने। तो 25 दिसंबर वर्ष 2000 को उस समय के जो हमारे खाद्य और प्रसंस्करण मंत्री थे शांता कुमार जी, उन्होंने इस योजना को लॉन्च किया था। क्या है ये स्कीम? तो इसके अंतर्गत जिन भी कार्ड धारकों के पास में बीपीएल कार्ड होता है, यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन वाला कार्ड होता है, ऐसे परिवारों को माह में 35 किलो अनाज दिया जाता है। कितना? 35 किलो अनाज दिया जाता है। तीन रुपये प्रति किलोग्राम की दर से चावल और दो रुपये पर केजी की दर से उनको मिलता है गेहूं। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है। ये पूछा जाता है कि बीपीएल परिवारों को कितना अनाज मिलता है, तो टोटल उनको 35 किलोग्राम अनाज मिलता है। अंत्योदय अन्न योजना को सबसे पहले लागू करने वाला राज्य था राजस्थान। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना की। तो इसको शुरू किया गया था वर्ष 2003 में। उद्देश्य क्या था? तो हमारे देश भर में गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएं लोगों तक पहुंच सके, इसी के पर्पज से 2003 में इसको शुरू किया गया था।
फिर बात करते हैं राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की। तो ये जो हमारी स्कीम है इसको 12 अप्रैल 2005 को मनमोहन सिंह जी की सरकार ने शुरू किया था। उद्देश्य ये था कि जो हमारी ग्रामीण आबादी है या फिर जो हमारे कमज़ोर वर्ग के लोग हैं उनको बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं दी जाएं। लेकिन 2013 में ये जो हमारी स्कीम होती है इसको शहरी स्वास्थ्य मिशन के साथ में विलय कर दिया जाता है और इसका नाम होता है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन। तो आपको ध्यान रखना है कि 2005 में ये लॉन्च हुआ था। अब बात करेंगे एक और बहुत ही महत्वपूर्ण योजना जिसका नाम है मनरेगा योजना, यानी कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. ये आपका आया था 2005 में। अब ध्यान आपको क्या रखना है, देखिए कई बार पूछा जाता है कि संसद ने इस एक्ट को पारित कब किया था, तो ध्यान रखिएगा एक्ट आपका पारित हुआ था 2005 से, लेकिन इसको लागू किया गया था 2006 में। तो सबसे पहले मनरेगा स्कीम को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में शुरू किया गया था और उसके बाद में 2008 में हमारे पूरे भारत में इसको लागू कर दिया गया था। ध्यान रखेंगे आप लोग कि जो मनरेगा स्कीम होती है इसके अंतर्गत गांव के जो लोग होते हैं उनको 100 दिन काम की गारंटी मिलती है, जॉब कार्ड भी बनता है। दरअसल इसमें भी आपके बहुत बड़ा झोल झाल है, जो गांव के लोग होंगे उनको अच्छे से पता होगा। प्रधान लोग जो होते हैं वो बहुत सारे कार्ड वगैरह बनवा देते हैं और उसके बाद में जो पैसा होता है जब कार्ड धारकों के अकाउंट में आता है तो उसको निकलवा करके दो तीन सौ रुपये इनको दे देते हैं। तो बस ये कहने के लिए एक योजना है, ज़्यादातर लाभ इसका लेते हैं प्रधान लोग। अगला है राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना की बात करें तो 1 अप्रैल 2008 को श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, लेकिन इस योजना को 1 अप्रैल 2015 से हमारे यहाँ पर जो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय है वह इसको चला रहा है। योजना में है क्या, तो योजना के अंतर्गत जो हमारे बीपीएल परिवार के कार्ड धारक हैं उनको स्वास्थ्य बीमा सहायता दी जाती है। इसके लिए उन्हें स्मार्ट स्वास्थ्य कार्ड जारी किए जाते हैं और मेडिकल केयर के लिए हर परिवार को तीस हजार रुपये का अनुदान दिया जाता है। तो ध्यान रखिएगा 2008 में ये शुरू हुआ था। अब बात करते हैं भारत नेट की, यानी कि भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड। तो वर्ष 2011 में 200 बिलियन रुपए के निवेश के साथ में इस योजना को शुरू किया गया था। उद्देश्य इसका क्या था, तो इसका उद्देश्य था कि हमारे देश में जो भी ग्राम पंचायतें हैं उनको हम लोग हाई स्पीड ब्रॉडबैंड कनेक्शन के जरिए जोड़ दें। अगर आप गांव के होंगे, गांव वगैरह में आपने देखा होगा तो काफ़ी समय से काम चल रहा है, रोड के किनारे खुदाई की जाती है, उसके अंदर पाइप डाला जाता है। तो ये जो पाइप डाला जा रहा है वो बीएसएनएल का है और ये हमारे भारत नेट योजना का हिस्सा है। तो इसके बारे में आप लोग ध्यान रखेंगे।
फिर बात करते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय रूर्बन मिशन। तो ये जो हमारी स्कीम है इसको शुरू किया गया था वर्ष 2011 में ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। क्या था इस योजना में? तो देखिए इस योजना में ये था कि जो हमारे गांव वगैरह के गरीब लोग हैं इनको हम लोग स्वयं सहायता समूहों में बदलें और उसके बाद में इनको हम इस तरीके से कैपेबल बनाएं कि ये अपना कुछ स्वरोजगार कर सकें। तो ये जो प्रोग्राम है इसको फिर दीनदयाल अंत्योदय योजना ने रिप्लेस कर दिया था 25 सितंबर 2015 को। तो ध्यान रखिएगा ये शुरू हुआ था 2011 में। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना की, जिसे हम लोग राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट भी कहते हैं। तो 2013 में इसकी शुरुआत की गई थी और आपको ध्यान रखना है इसके अंतर्गत जो हमारा पीडीएस सिस्टम होता है उसमें आपके जो कार्ड धारक हैं, चाहे वो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले हों या अबव पॉवर्टी लाइन वाले हों, उनको अन्न का वितरण किया जाता है। तो तीन किलोग्राम, तीन रुपये पर केजी गेहूं, चावल और दो रुपये पर केजी गेहूं दिया जाता है एक व्यक्ति को। जैसे कि अगर एक परिवार में पांच लोग हैं तो इनमें से एक व्यक्ति का जो हिस्सा है वो आपका होगा पाँच किलोग्राम अनाज का, यानी कि पाँच लोगों को टोटल पच्चीस किलोग्राम अनाज इसके अंतर्गत दिए जाते हैं। अब हम लोग 2014 के बाद में जो हमारी योजनाएं घोषित की गई हैं उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले हम लोग बात करते हैं 2014 में जो भी हमारी सरकारी योजनाएं घोषित की गई हैं। तो इसी क्रम में पहली योजना का नाम है प्रसाद योजना। प्रसाद का मतलब है pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive. Full form भी पूछा गया था NTPC में, तो ध्यान रखिएगा। योजना का उद्देश्य क्या था? तो योजना का उद्देश्य यही था कि जो हमारे देश में प्रमुख तीर्थ स्थान हैं उनको यहाँ पर डेवलप किया जाएगा। तो पर्यटन मंत्रालय की ये पहल है, ध्यान रखिएगा, नाम इसका है प्रसाद योजना। फिर बात करते हैं नमामि गंगे योजना की। तो हमारे केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय के द्वारा 10 जुलाई 2014 को इसको लॉन्च किया गया था। उद्देश्य क्या था? तो उद्देश्य यही था भैया कि 2020 तक जो हमारी गंगा नदी है इसको हम लोग प्रदूषण मुक्त कर देंगे और इसको कर देंगे रिवाइव। लेकिन ऐसा कितना हुआ है इसके बारे में कोई डाटा उपलब्ध नहीं है। ध्यान रखिएगा, नाम है नमामि गंगे योजना, 10 जुलाई 2014 को हुई थी ये लॉन्च। फिर बात करेंगे सांसद आदर्श ग्राम योजना की। क्या नाम है? सांसद आदर्श ग्राम योजना। जयप्रकाश नारायण जी की जयंती के अवसर पर 11 अक्टूबर 2014 को ये लॉन्च हुआ था। कब हुआ था? 11 अक्टूबर 2014 को इसे लॉन्च किया गया था। ये भी एक गजब की स्कीम थी। इसमें कहा गया था कि जो भी हमारे सांसद हैं वो सांसद एक एक गांव को गोद में लेंगे। अब गोद में लेने का मतलब नहीं है जैसे आप लोग छोटे बच्चे को कन्नी में लेते हैं, गोद में लेने का मतलब ये है कि सिंपली उस गांव का जो डेवलपमेंट है वो उस पार्टिकुलर सांसद के द्वारा किया जाएगा। तो टारगेट ये था कि 2019 तक सभी सांसद तीन गांव को डेवलप करेंगे और 2024 तक करेंगे पांच गांव को डेवलप। हालांकि कितने गांव डेवलप हुए हैं इसके ऊपर कोई डेटा उपलब्ध नहीं है, तो ध्यान रखिएगा 11 अक्टूबर 2014 को इसे किया गया था लॉन्च।
अब बात करते हैं मिशन इंद्रधनुष की। तो मिशन इंद्रधनुष 24 दिसंबर 2014 को जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं जेपी नड्डा साहब उस समय के, उनके द्वारा लॉन्च किया गया था। उद्देश्य क्या था? तो ध्यान रखिएगा, उद्देश्य ये था कि 2020 तक जो हमारे ये बच्चों में होने वाली बीमारियां हैं, जैसे डिप्थीरिया हो गया, काली खांसी है, खसरा, हेपेटाइटिस बी, पोलियो, टेटनस और तपेदिक, इनके लिए टीकाकरण के उद्देश्य से इसको शुरू किया गया था। और 50% से कम टीकाकरण वाले हमारे देश के जो 201 जिले थे उसमें इसकी शुरुआत की गई थी। तो मिशन इंद्रधनुष आता है, फिर इंद्रधनुष 2.0 आता है, फिर सघन इंद्रधनुष आता है। और आपको पता होगा कि 2022 में इंद्रधनुष 4.0 भी लॉन्च हो चुका है। तो बस आपको ध्यान रखना है कि मिशन इंद्रधनुष टीकाकरण से संबंधित है। अब बात करते हैं स्वच्छ भारत अभियान की। तो आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा गांधी जी के जयंती पर 2014 में इसको शुरू किया गया था। उद्देश्य यही था कि महात्मा गांधी के जन्म की 150वीं वर्षगांठ यानी कि 2019 तक हम भारत को स्वच्छ करेंगे और इसके अलावा जो ओडीएफ है यानी कि ओपन डेफिकेशन फ्री कर देंगे अपने भारत को। तो इसी उद्देश्य से 2 अक्टूबर 2014 को इसे लॉन्च किया गया था। फिर बात करते हैं प्रधानमंत्री जन धन योजना की। तो ये जो हमारी योजना है इसने अपना नाम Guinness book of world record में भी दर्ज करवाया था। 28 अगस्त 2014 को इसको लॉन्च किया गया था। उद्देश्य यही था कि 10 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए जीरो बैलेंस का खाता यहाँ पर उपलब्ध हो। इस पर्पज से इसको शुरू किया गया था। और इस योजना को मैं काफ़ी अच्छी स्कीम भी मानता हूँ, क्योंकि आपने देखा होगा कि अब सरकार के द्वारा जो पैसे भेजे जाते हैं लोगों को डायरेक्टली उनके खाते में आकर के रिसीव होते हैं, यानी कि जो बीच में बिचौलिए होते थे उनको अब सरकार ने समाप्त कर दिया है। तो पीएम जनधन योजना एक अच्छी योजना आप लोग मान सकते हैं इसको। और इसके अंतर्गत 5000 के ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी आपको मिलती है, रुपए का डेबिट कार्ड भी आपको मिलता है और 1 लाख का बीमा कवर भी मिलता है अगर आप इसके अंतर्गत खाता खुलवाते हैं। अब बात करेंगे हम लोग 2015 में जो योजनाएं घोषित की गई थी। तो सबसे पहले बात करेंगे डिजिटल इंडिया योजना की। तो ये जो हमारी स्कीम है इसको मंजूरी दी गई थी 20 अगस्त 2014 को, लेकिन इसको लॉन्च किया गया था 1 जुलाई 2015 को। तो पावर टू एम्पावर मोटो के साथ में जो हमारे यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय है उसके द्वारा डिजिटल इंडिया योजना को लॉन्च किया गया था। ध्यान रखिएगा इसमें टोटल 9 स्तंभ थे, जैसे कि आपके सार्वजनिक इंटरनेट सेवाएं, ई क्रांति सेवाओं के डिलीवरी, रोजगार, ई प्रशासन, मतलब जो भी आप लोग डिजिटल तरीके की चीज़ें देखते हैं वो सारे आपके डिजिटल इंडिया मिशन के हिस्से थे और इसे 1 जुलाई 2015 को किया गया था लॉन्च।
अब बात करते हैं मेक इन इंडिया की। तो मेक इन इंडिया की बात करें तो 25 सितंबर 2014 को हमारा जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसके द्वारा भारत में विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया था। उद्देश्य ये था कि 2020 तक हमारे भारत की जो कुल जीडीपी है उसमें जो हमारा विनिर्माण सेक्टर है उसकी हिस्सेदारी को 16 से बढ़ा करके हम 25% कर दें। तो इस टारगेट के साथ में मेक इन इंडिया को शुरू किया गया था और आप डिफेंस सेक्टर में इसके प्रोग्रेस को भी देख सकते हैं। फिर बात करते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। तो ये तो भैया गजब की स्कीम ऐसे सरकार ने निकाली थी। देखिए, मुद्रा का नाम है micro units development refinance agency. ये भी काफ़ी अच्छी स्कीम थी, लेकिन दरअसल हुआ इसमें क्या कि जो आपकी ये योजना है इसके अंतर्गत ब्याज उन लोगों को मिला जो कि आपके नेताओं के खास लोग थे। और फिर हुआ क्या, इसके अंतर्गत जिन्होंने भी पैसा लिया उन्होंने कोई रोजगार वगैरह किया ही नहीं और इसमें हमारे बैंकों का बहुत सारा पैसा हो गया है एनपीए। तो ध्यान आपको क्या रखना है कि 8 अप्रैल 2015 को इसे लॉन्च किया गया था। इसके अंतर्गत तीन कैटेगरी में किसी व्यक्ति को ऋण दिया जाता है। एक आपका शिशु कैटेगरी था जिसमें पचास हजार तक का ऋण आप ले सकते हैं। किशोर कैटेगरी की बात करें तो पचास हजार से पाँच लाख तक का ऋण ले सकते हैं और तरुण जो कैटेगरी थी उसमें पाँच से दस लाख तक का ऋण आप ले सकते हैं। तो आपके स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए इसे शुरू किया गया था। अब बात करते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की। ये भी अपने आप में एक गजब की स्कीम थी, क्योंकि आपने अभी हाल ही के दिनों में इसके बारे में पढ़ा भी होगा कि योजना के लिए जितना फंड आवंटित हुआ था उसका लगभग 70 से 80% हिस्सा तो इसके एडवर्टाइज में ही खर्च हो गया है। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना जो है ये हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 22 जनवरी 2015 को शुरू की गई थी। कहाँ से? हरियाणा के पानीपत से। तो महिला और बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, इन तीनों की ये संयुक्त पहल है। इसमें फोकस क्या किया गया था कि जो हमारे देश में लिंगानुपात कम हो रहा है यानी कि सेक्स रेशियो कम हो रहा है उसको इम्प्रूव किया जाए, और जो हमारे यहाँ पर सेक्सुअल डिस्क्रिमिनेशन होता है यानी कि लिंग के आधार पर भेदभाव होता है उसको भी कम किया जाए। माधुरी दीक्षित और जो हमारे साक्षी मलिक हैं उनको इसका उस समय ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। अब बात करेंगे मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की। तो आपने पढ़ा होगा सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम के बारे में। तो 19 फरवरी 2015 को सरकार ने इसे लॉन्च किया था। सरकार ने कहा क्या था, योजना ये थी कि जैसे मान लीजिए हमारे किसी किसान का खेत है तो आपके सरकार के लोग आएंगे यानी कि वैज्ञानिक वगैरह लोग आएंगे, वह आपके खेत की जो मिट्टी है उसकी जांच करेंगे और जांच के बाद में वह लोग बताएंगे आपको, रिकमेंड करेंगे कि आपका जो खेत है इसकी मिट्टी कैसी है, इसमें किस किस तत्व की कमी है या किस प्रकार की फसलें आप उगा सकते हैं, और उसके आधार पर आपको एक कार्ड, कार्ड दिया जाएगा जिसमें आपके खेत के बारे में डिटेल होगी। हालांकि ये कार्ड कितने लोगों को मिला है मुझे नहीं पता है, मेरे यहाँ पर तो फिलहाल किसी को नहीं मिला है, लेकिन ध्यान रखिएगा 19 फरवरी 2015 को इसे लॉन्च किया गया था।
अब बात करते हैं पीएम कृषि सिंचाई योजना की। ये भी अपने आप में एक गजब स्कीम थी। तो पीएम मोदी के द्वारा 1 जुलाई 2015 को आर्थिक मामलों के जो कैबिनेट सचिव समिति थी उसके द्वारा इसे मंजूरी दी गई। पचास हजार करोड़ रुपए की राशि के साथ में इसको लॉन्च किया गया था पहले 2015 से 15-16 से 2019-20, यानी कि पाँच वर्षों के लिए इसे लॉन्च किया गया था। आपने देखा होगा कि इस स्कीम में भी बहुत सारी कमियां रही थी। अच्छा नहीं, ये तो अच्छी स्कीम थी, हाँ, पीएम कृषि सिंचाई, फसल बीमा वाली गलत थी, हाँ, तो ये आपकी लॉन्च की गई थी। टारगेट ये था कि हमारे देश में जो कृषि उत्पादकता है उसको बढ़ावा दिया जाए, क्योंकि आपको पता होगा अभी भी हमारे देश में बहुत सारा ऐसा लैंड है जहां पर पर्याप्त सिंचाई की सुविधा उपलब्ध नहीं है। तो सिंचाई को बेहतर बनाने के लिए पीएम कृषि सिंचाई योजना की शुरुआत की गई थी। अब बात करेंगे पीएम भारतीय जन औषधि योजना की। ये भी एक बहुत ही शानदार स्कीम थी भारत सरकार की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 1 जुलाई 2015 को इसकी घोषणा की गई थी। उद्देश्य क्या था? देखिए, इसका टारगेट ये था कि सरकार आपके बहुत सारे जन औषधि केंद्र खोलेगी। जन औषधि केंद्र का मतलब है एक प्रकार का मेडिकल स्टोर, लेकिन इसकी खास बात क्या होगी कि इनके ऊपर आपको जेनेरिक दवाएं मिलेंगी। जेनेरिक दवाएं हमारी वो होती हैं कि जब किसी ब्रांडेड दवा का जो पेटेंट होता है वो समाप्त हो जाता है तो फिर इसको बहुत सारी कंपनियां बना सकती हैं और उसके बाद में जब ये सार्वजनिक हो जाता है तो इसका प्राइस हो जाता है कम। जो काम आपकी ब्रांडेड दवाएं करती हैं सेम वही काम आपकी जेनरिक दवाएं करती हैं। तो गरीब लोगों तक दवाओं की पहुंच के लिए भारत सरकार के द्वारा लॉन्च की गई ये शानदार योजना है। ध्यान आपको ये रखना है कि हमारे यहाँ पर जो फार्मास्यूटिकल विभाग है, रसायन और उर्वरक मंत्रालय के अंतर्गत, उसके द्वारा ये योजना चलाई जाती है। कई बार लोगों को लगता है कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय इसको चला रहा होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, 1 जुलाई 2015 को इसे लॉन्च किया गया था। अब बात करते हैं भारत माला योजना की। तो 24 अक्टूबर 2015 को सड़क, हाईवे और परिवहन मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया था। टारगेट ये था कि जो हमारे भारत के बाउंड्री वाले राज्य हैं वहाँ पर हाईवे बनाया जाए और इस प्रकार से तिरासी हज़ार किलोमीटर सड़कों का निर्माण किया जाए। तो बस इतना ही इसके बारे में आप ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं सुकन्या समृद्धि योजना की। तो ये जो स्कीम है ये भी बहुत ही चर्चा में रहती है हमेशा। पीएम मोदी के द्वारा हरियाणा के पानीपत से 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया था। है क्या ये स्कीम? तो लड़कियों की उच्च शिक्षा और विवाह के लिए यह एक लघु बचत योजना है। लड़की के जन्म से 10 वर्ष की आयु तक किसी भी बच्ची का आप इसमें इनरोलमेंट करा सकते हैं, न्यूनतम 250 रुपए के मासिक प्रीमियम के साथ में। तो ध्यान रखिएगा, योजना का नाम है सुकन्या समृद्धि योजना और इसको बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अंतर्गत लॉन्च किया गया था। अब बात करेंगे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की।
ये बीमा योजना भी पूछी जाती है, अभी हाल ही में ये पूछी गई थी। पीएम मोदी के द्वारा दुर्घटना बीमा के रूप में 8 मई 2015 को पश्चिम बंगाल की जो राजधानी है कोलकाता, तो वहां से इसको लॉन्च किया गया था। होता क्या है इसमें, देखिए इसमें अगर आपका बैंक अकाउंट है तो कई बार आपने देखा होगा बैंक वाले इसको अपने आप से भी कर देते हैं। तो बारह रुपये का आपको इसमें वार्षिक प्रीमियम देना होता है, यानी कि एक साल का आप वार्षिक प्रीमियम देंगे। 18 से 70 वर्ष की आयु के व्यक्तियों के लिए था ये। इस स्थिति में अगर व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है या किसी दुर्घटना में वो अस्थायी रूप से डिसेबल हो जाता है तो उसको यहाँ पर 2 लाख रुपए मिलेंगे। अगर आंशिक डिसेबिलिटी होती है तो 1 लाख रुपए यहाँ पर दिए जाएंगे। तो ये था प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। अगली स्कीम का नाम है अटल पेंशन योजना। तो इसको भी कई बार आपने देखा होगा कि बैंक के एम्प्लॉय आपका इसे भी कर देते हैं। तो पीएम मोदी के द्वारा जो हमारे असंगठित क्षेत्र में कार्य करने वाले लोग हैं उनको पेंशन प्रदान करने के लिए 9 मई 2015 को इसे लॉन्च किया गया था। मतलब यह है कि जैसे आपके सरकारी कर्मचारियों को पेंशन मिलता था पहले, अब शायद फिर से शुरू होगा, उसी प्रकार से जो प्राइवेट क्षेत्र के लोग हैं उनको भी सरकार पेंशन देगी और उसी पर्पज से इस अटल पेंशन योजना को 9 मई 2015 को लॉन्च किया गया था। अगर आप इसमें इनरोल कराना चाहते हैं तो आपकी एज 18 से 40 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। जितनी राशि आप शुरुआत में निवेश करेंगे उसी के अनुसार 60 वर्ष की आयु के बाद में 1000 से 5000 रुपये तक की आपको पेंशन यहाँ पर दी जाएगी और इसी का नाम है अटल पेंशन योजना। अब बात करेंगे स्मार्ट सिटी मिशन की। ये भी एक गजब की स्कीम है। 25 जनवरी 2015 को भारत के 100 शहरों को विकसित करने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। ये जो हमारा स्कीम है केंद्रीय आवास और शहरी विकास मंत्रालय के द्वारा चलाया जा रहा है और इसमें कहा था कि हम अपने देश में 100 स्मार्ट सिटी बनाएंगे और शायद अभी तक देश में एक को नहीं बना है। तो इसमें पहला शहर था जिसको डेवलप किया जाना था वो भुवनेश्वर था, सौवां शहर था शिलोंग। तो आपके बहुत सारे शहरों की सूची जारी की गई थी, बहुत सारे शहर इसमें घोषित हुए थे, लेकिन आज तक यानी कि 2015 में घोषित होने के बाद लगभग 7 सालों में भारत में शायद एक भी स्मार्ट सिटी डेवलप नहीं हुआ है। तो इस योजना के बारे में आप यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। अब बात करते हैं अमृत योजना की। अमृत स्कीम क्या है, तो नाम पहले इसका पढ़िए, Atal mission for rejuvenation and urban transformation, यानी कि इसके अंतर्गत 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले हमारे देश के जो 500 शहर हैं यहाँ पर क्वालिटी ऑफ लाइफ यानी कि जो लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड है, यानी कि स्वास्थ्य सुविधा हो गई, शिक्षा हो गई, इन सभी को बेहतर करने के पर्पज से 24 जून 2015 को इसे लॉन्च किया गया था। नाम क्या है? नाम इसका है अमृत स्कीम।
अब बात करते हैं सागरमाला परियोजना की। तो सागरमाला परियोजना क्या है, आप नाम से ही समझ सकते हैं। 31 जुलाई 2015 को इसे लॉन्च किया गया था। उद्देश्य यही था कि हमारे देश में जो भी राष्ट्रीय राजमार्ग हैं उनको आपके पोर्ट वगैरह से जोड़ा जाए, हमारे जो देश के पोर्ट हैं उनको और ज़्यादा मॉडर्न किया जाए और हमारे जो पोर्ट की क्षमता है इसको भी इंक्रीज किया जाए। तो बस आपको ध्यान रखना है कि 31 जुलाई 2015 को ये लॉन्च हुआ था। फिर बात करते हैं स्किल इंडिया मिशन की। ये भी एक गजबे की स्कीम थी। तो पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा 15 जुलाई 2015 को नई दिल्ली से कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया था। टारगेट भैया इसका क्या था? टारगेट इसका था कि 2022 तक 30 करोड़ युवाओं को कौशल विकास किया जाएगा, यानी कि उन्हें कौशल विकास की ट्रेनिंग दी जाएगी, ऐसा इसका टारगेट था। हालांकि कितने लोगों को ट्रेनिंग मिली है और इस ट्रेनिंग से कितने लोगों को रोजगार मिला है, इसका डेटा शायद इस समय उपलब्ध नहीं है। अगर किसी के पास उपलब्ध होता है तो वो मुझे इसके बारे में बता सकता है। अब बात करेंगे विरासत शहर विकास और संवर्धन योजना। नाम इसका है हृदय, यानी कि national heritage city development and augmentation योजना। 5 करोड़ रुपए के बजट के साथ में 21 जनवरी 2015 को इसे लॉन्च किया गया था। क्या था? तो इसके अंतर्गत हमारे देश के जो 13 प्रमुख शहर थे उनको और ज़्यादा डेवलप करने की योजना थी, जैसे कि अजमेर हो गया, अमरावती है, द्वारका, मथुरा, पुरी, वाराणसी, गया, वेल्लोर। तो इन सबको डेवलप करने के लिए हृदय योजना की शुरुआत की गई थी। अब बात करेंगे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना की। तो ये जो हमारी स्कीम है यह भी एक प्रकार की बीमा की ही योजना थी। 9 मई 2015 को कोलकाता से पीएम मोदी ने इसको लॉन्च किया था। इसमें अगर आप 330 रुपए का वार्षिक प्रीमियम देते हैं 18 से 50 वर्ष की आयु तक के लिए, तो 55 वर्ष से पूर्व अगर आकस्मिक निधन हो जाता है तो जो भी नामित व्यक्ति होगा उसको 2 लाख रुपए यहाँ पर दिए जाएंगे। तो ये है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना जो कि 9 मई 2015 को लॉन्च की गई थी। अब बात करेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना की। तो 25 जून 2015 को हाउसिंग फॉर ऑल मोटो के साथ मोटो के साथ इसे लॉन्च किया गया। 2022 तक सभी को आवास दिए जाने का लक्ष्य था। हालांकि कितना ये कंप्लीट हुआ है ये आप लोग सरकारी डेटा में पढ़ सकते हैं। ग्रामीण विकास मंत्रालय और आवास और शहरी विकास मंत्रालय की ये पहल थी। मतलब गांव में इसको ग्रामीण विकास मंत्रालय चला रहा है और शहरों में आवास और शहरी विकास मंत्रालय इस योजना को चला रहा है। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की। तो भैया देख सकते हैं ये भी हमारे कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय की पहल है। 15 जुलाई 2015 को इसे लॉन्च किया गया था। इसमें टारगेट ये था कि 2020 तक हम 1 करोड़ युवाओं को कौशल के लिए ट्रेनिंग दे करके रोजगार के योग्य बनाएंगे। अब कितने लोगों को ट्रेनिंग दी गई है सरकार की तरफ से, कितने लोग योग्य बने हैं, इसका डेटा अगर किसी के पास होगा तो आप मुझे भी उपलब्ध करा सकते हैं। अब हम लोग 2016 में जो भी स्कीम घोषित किए गए हैं उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे।
अब बात करेंगे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की। तो ये जो स्कीम है 13 जनवरी 2016 को मध्य प्रदेश के सीहोर जिले से हमारे पीएम के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। तो ध्यान रखेंगे इसमें था क्या, इसमें था ये कि जो भी हमारे किसान होंगे वे अपने फसलों का कराएंगे बीमा। बीमा कराने के बाद में अगर उनके फसलों का नुकसान होता है तो 33% से अधिक फसलों के नुकसान होने पर किसानों को यहाँ पर दिया जाएगा मुआवजा। अब ये स्कीम भैया आपकी इतनी ज़्यादा बेकार थी कि ज़्यादा नुकसान वाले को कम मुआवजा, कम नुकसान वाले को ज़्यादा मुआवजा, कुछ इस प्रकार के प्रावधान इसमें देखने को मिले थे और इसीलिए बहुत सारी राज्य सरकारों ने इसके बदले अपने यहाँ पर नई योजना को शुरू कर दिया था। आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से ध्यान रखना है कि 2016 में इसे लॉन्च किया गया था। अगर आपकी रबी की फसल है तो आपको प्रीमियम 1.5% देना होगा, खरीफ की फसल है तो 2% प्रीमियम देना होगा और अगर आपकी कोई कॉमर्शियल क्रॉप है जैसे कि गन्ना, तंबाकू वगैरह हो गया तो आपको यहाँ पर 5% का प्रीमियम देना होगा। तो ये प्रीमियम आपसे पूछा जाता है कितना देना होता है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो ये हमारी है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। अब बात करेंगे स्टैंड अप इंडिया योजना। तो वित्त मंत्रालय के द्वारा 5 अप्रैल 2016 को इसे लॉन्च किया गया था। उद्देश्य क्या था? तो उद्देश्य ये था कि अगर कोई महिला ओबीसी कैटेगरी, एससी या एसटी कैटेगरी के व्यक्ति अपना रोजगार करना चाहते हैं तो उनको 10 लाख से लेकर के 1 करोड़ रुपए तक का ऋण दिया जाएगा, जिससे वे अपने स्वरोजगार को बढ़ावा दे सकते हैं। तो नाम इसका स्टैंड अप इंडिया योजना है। 5 अप्रैल 2016 को लॉन्च किया गया था। अब बात करते हैं ई नाम पहल की। तो 14 अप्रैल 2016 को इसे लॉन्च किया गया था। उद्देश्य ये था कि जो हमारे किसानों के उत्पाद होते हैं उसके लिए हम लोग एक ऑनलाइन मार्केट बनाएंगे जिसका नाम था इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट। तो यहाँ पर जो किसान होंगे वे अपने फसलों की ऑनलाइन बिक्री कर सकते हैं और इसके लिए ज़रूरी ये था कि जो हमारा इनाम पोर्टल है उसको देश के मंडियों से जोड़ा जाए। तो 1000 मंडियों से जोड़े जाने का इसका लक्ष्य था शुरुआत में और अब यहाँ पर इसके अंतर्गत 1000 से ज़्यादा मंडियां जोड़ी भी जा चुकी हैं। अब बात करेंगे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की। तो पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा 1 मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया से इसको लॉन्च किया गया था। टारगेट क्या था इसमें? देखिए, टारगेट इसमें यह था कि जो हमारे बिलो पॉवर्टी लाइन की महिलाएं हैं उनमें से 5 करोड़ महिलाओं को कम दाम पर एलपीजी सिलेंडर प्रदान किया जाएगा या फिर मुफ्त में उनको एलपीजी सिलेंडर दिया जाएगा। बाद में इसको रिवाइज किया जाता है अप्रैल 2018 में और जो लाभार्थियों की संख्या थी उसको बढ़ा करके कर दिया जाता है 8 करोड़। तो ये योजना सफल रही थी, यानी कि बहुत सारे लोगों को फ्री का सिलेंडर यहाँ पर मिला था। लेकिन आपको पता होगा जो सिलेंडर के दाम हैं वो 400 से 1000 रुपए के लगभग पहुंच चुके हैं। इसलिए आज आपको बहुत सारे घरों में यहाँ पर जो सिलेंडर दिया गया है उसको ऐसे रखे हुए देखने को मिलेगा। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना इसका नाम है।
अब बात करेंगे उड़ान योजना की। तो ये भी अपने आप में एक जोखी था, जब मतलब इस समय जोखी रह गया है। पीएम महोदय ने हमारे ये कहा था कि हमारे देश में जो चप्पल पहनने वाला व्यक्ति है उसको हम लोग हवाई जहाज़ से उड़ाएंगे। तो आपको पता होगा कि जो गरीब व्यक्ति है वो तो शायद बाइक भी अब नहीं चला सकता है, तेल इतना महंगा हुआ है। अक्टूबर 2016 को नई दिल्ली से इसे लॉन्च किया गया था, अ, मतलब नई दिल्ली से इसको घोषित किया गया था। फिर इसको आधिकारिक तौर पर शिमला से लॉन्च किया था पीएम मोदी ने 27 अप्रैल 2017 को। इसमें यह कहा गया था कि जो आपके प्लेन वगैरह के किराए होंगे वो काफ़ी ज़्यादा कम होंगे, जिससे हमारे देश के जो आम आदमी हैं यानी कि जो चप्पल पहनने वाले व्यक्ति हैं वो भी आपके हवाई जहाज़ से उड़ान भर सकेंगे। अगर आप में से किसी ने इसका फ़ायदा लिया हो, यानी कि अगर आपको सस्ती उड़ानें मिली हैं इसके अंतर्गत, तो let me know in the comment section. अब बात करेंगे संपदा या फिर पीएम किसान संपदा योजना की। तो संपदा का मतलब है scheme for agro marine processing and development of agro processing cluster. क्या है ये स्कीम? तो 2016 में खाद्य और प्रसंस्करण मंत्रालय के द्वारा 6000 करोड़ के बजट के साथ में इसको लॉन्च कर दिया गया था। उद्देश्य यही था कि हमारे देश में बहुत सारे मेगा फूड पार्क बनाए जाएंगे और जो भी किसानों के उत्पाद होते हैं उनके लिए खाद्य प्रसंस्करण इकाई की भी स्थापना की जाएगी। तो ये हमारी संपदा स्कीम है जिसको 2016 में लॉन्च किया गया था। अब बात करते हैं सेतु भारतम योजना की। ये स्कीम भी काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती है। तो ये लॉन्च हुई थी 4 मार्च 2016 को पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। क्या था इस स्कीम में? देखिए, स्कीम में ये कहा गया था कि 2019 तक हमारे देश में जो भी हाईवे हैं, अगर इस हाईवे से कोई रेलवे क्रॉसिंग गुजरती है तो हम लोग हाईवे को यहाँ पर ऊपर कर देंगे ब्रिज के जरिए, यानी कि देश के जितने भी हाईवे हैं उसके ऊपर आपको रेलवे क्रॉसिंग देखने को नहीं मिलेगी। इसी पर्पज से इसको लॉन्च किया गया था और शायद ये योजना अब समाप्त हो चुकी है, यानी कि जो इसका पर्पज था उसे कर दिया है सरकार ने पूरा। अब हम लोग 2017 में जो योजनाएं घोषित की गई हैं उनके बारे में यहाँ पर जानेंगे। सबसे पहले बात करेंगे प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना की। तो 1 जनवरी 2017 को हमारे यहाँ पर महिला और बाल विकास मंत्रालय के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। हालांकि ये नई स्कीम नहीं है, पहले मातृत्व सहयोग योजना चलती थी, उसी को बदल करके यहाँ पर लॉन्च किया गया था। इसके अंतर्गत होता क्या है कि जो भी हमारे प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं उनके पहले बच्चे के जन्म के समय 6000 रुपये की वित्तीय सहायता मिलती है। तो गांव वगैरह के लोगों को इसके बारे में ज़्यादा पता होगा, जिनकी शादी वगैरह हो गई होगी उन्होंने इसका लाभ भी लिया होगा। तो 5000 रुपये 3 किस्तों में मिलते हैं और 1000 रुपये जन्म के बाद यहाँ पर दिए जाते हैं। इसके लिए न्यूनतम एज की भी क्राइटेरिया है जो कि 19 वर्ष होनी चाहिए।
अब बात करेंगे प्रधानमंत्री वय वंदना योजना की, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए ये जो स्कीम है वो आपके सीनियर सिटीजन के लिए शुरू की गई थी 21 जुलाई 2017 को। क्या था इस स्कीम में? इसमें यह कहा गया था कि जो भी हमारे 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्ति हैं वो यहाँ पर एक साथ कर सकते हैं निवेश, यानी कि एक प्रकार का फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं। यहाँ पर जो निवेश की राशि है वो कम से कम 1.5 लाख और अधिक से अधिक 15 लाख रुपए होनी चाहिए। 10 वर्षों तक उन्हें 8% यहाँ पर इस पर इंटरेस्ट दिया जाएगा और उसके बाद में उनकी मूल राशि भी उनको एज इट इज मिल जाएगी। तो प्रधानमंत्री वय वंदना योजना इसका नाम है, जो कि 2017 में शुरू हुआ था। अब बात करते हैं सौभाग्य योजना की। सौभाग्य यानी कि पीएम सहज बिजली हर घर योजना 25 सितंबर 2017 को पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा दीनदयाल उपाध्याय जी की जयंती के अवसर पर दिल्ली में इसे लॉन्च किया गया था। क्या था स्कीम? तो इसके अंतर्गत जो हमारे सामाजिक आर्थिक गणना के तहत पात्र व्यक्ति थे उनको मुफ्त बिजली कनेक्शन दिया गया था। तो ध्यान रखिएगा, इसके पहले योजना चलती थी दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना और उसी के तर्ज पर सौभाग्य योजना की भी शुरुआत हुई थी। अभी आपके फरवरी में इसके ऊपर रिपोर्ट भी आई है जिसमें सौभाग्य योजना के कार्यान्वयन में देश में टॉप पर रहा है आपका राजस्थान राज्य। फिर बात करते हैं दीनदयाल स्पर्श योजना की। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है फिलहाल, ध्यान रखिएगा इसके बारे में। मतलब अगर व्यक्ति, मतलब जो हमारे बच्चे हैं 5वीं से 9वीं क्लास के, अगर वे डाक टिकट संग्रह को अपनी हॉबी के रूप में चुनते हैं तो उन्हें 500 रुपये की प्रतिमाह छात्रवृत्ति दी जाएगी। तो यही हमारी है स्पर्श स्कीम। फिर बात करते हैं सघन मिशन इंद्रधनुष की। मैंने आपको कहा था इंद्रधनुष पहले लॉन्च हुआ था, फिर पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा 8 अक्टूबर 2017 को गुजरात से लॉन्च किया गया था सघन मिशन इंद्रधनुष। 2 वर्ष या कम आयु के बच्चे और जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको टीकाकरण करने का उद्देश्य था, तो ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। फिर बात करते हैं पीएम ग्रामीण डिजिटल साक्षरता मिशन की। तो 8 फरवरी 2017 को पीएम ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान की मंजूरी दी गई थी। क्या था इसका अंतर्गत टारगेट क्या था? तो टारगेट ये था कि 2020 तक 40% ग्रामीण परिवारों में से कम से कम एक मेंबर और 2019 तक 6 करोड़ ग्रामीण परिवारों को हम लोग डिजिटली बना देंगे साक्षर, यानी कि वह आपके नेट वगैरह का अच्छे से यूज कर पाएंगे और इसी पर्पज से इसको किया गया था शुरू। अब बात करेंगे 2018 में जो स्कीम आपकी घोषित की गई। तो पहले इसमें बात करेंगे ऑपरेशन ग्रीन की। ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो हमारा जो बजट था 2018-19 वाला, उसमें केंद्र सरकार के द्वारा 500 करोड़ रुपए के बजट के साथ में इसको घोषित किया गया था। उद्देश्य क्या था?
आपने देखा होगा कई बार क्या होता है हमारे देश में कि प्याज, टमाटर या फिर आलू के दाम अनियंत्रित रूप से बढ़ने लगते हैं। तो इसीलिए सरकार ने कहा कि हम भैया एक स्कीम बनाएंगे जिसका नाम होगा ऑपरेशन ग्रीन, और इसके अंतर्गत हमारी ये जिम्मेदारी होगी कि ये जो टमाटर, प्याज और आलू जो कि बेसिक नीड होती हैं किसी भी व्यक्ति के लिए, उसकी कीमतों को रखेंगे स्थिर, मतलब उसकी आपूर्ति को इस प्रकार से स्थिर बनाएंगे कि उसकी जो कीमतें हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ने ना पाए। तो इसी के लिए ऑपरेशन ग्रीन की शुरुआत हुई थी। फिर बात करते हैं आयुष्मान भारत योजना की, जिसे हम लोग आयुष्मान भारत पीएम जन आरोग्य योजना भी कहते हैं। 23 सितंबर 2018 को झारखंड के रांची से विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना के रूप में इसकी शुरुआत की गई थी। टारगेट इसका क्या था? इसका टारगेट ये था कि हमारे देश में जो 10 करोड़ परिवार हैं, लगभग 50 करोड़ व्यक्तियों को यहाँ पर स्वास्थ्य बीमा कवर दिया जाएगा। यहाँ पर हर परिवार को एक साल में 5 लाख रुपए का कवर दिया जाता है। अगर उसे किसी भी प्रकार की बीमारी हो जाती है और उस व्यक्ति को यहाँ पर बीमारी का इलाज करवाना है तो सरकार की तरफ से ये योजना शुरू की गई थी सेकेंडरी और टर्सरी प्रकार की बीमारियों के लिए। नाम है आयुष्मान भारत योजना। अब बात करते हैं कुसुम योजना की। कुसुम यानी कि किसान ऊर्जा सुरक्षा और उत्थान महाअभियान। इसके अंतर्गत जो हमारे किसान हैं उनको खेतों की सिंचाई के लिए सोलर प्लेट और उससे चलने वाले पंप का वितरण किया गया था। तो 2022 तक के लिए ये चल रही है, ध्यान रखिएगा फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में इसकी घोषणा हुई थी। कुसुम के बाद अब हम लोग बात करेंगे पीएम अन्नदाता सुरक्षा योजना की। तो ये कोई विशेष स्कीम नहीं है, बस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। 12 सितंबर 2018 को भारत सरकार ने इसको लॉन्च किया था। उद्देश्य ये था कि जो किसानों की पैदावार है उसका उन्हें उचित मूल्य दिया जाए। तो भैया इसके लिए एमएसपी आप लोग डिक्लेयर कर देते सारे फसलों पर, मतलब ये फर्जी की योजना आप कह सकते हैं। 12 सितंबर 2018 को लॉन्च हुई थी। अब बात करेंगे 2019 में जो योजनाएं घोषित हुई थी। पीएम कर्मयोगी मानधन योजना। देखिए ये जो हमारी स्कीम है इसको केंद्रीय बजट 2019-20 में उस समय के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा घोषित किया गया था और 5 जुलाई 2019 को इसे लॉन्च किया गया था। किसके लिए था ये स्कीम? तो ये हमारे व्यापारियों के लिए था। योजना में ये कहा गया था कि जो भी हमारे जीएसटी पंजीकृत व्यापारी हैं जिनका वार्षिक टर्नओवर एक करोड़ एक दशमलव पाँच करोड़ से कम है, उनको यहाँ पर 60 वर्ष की आयु के बाद में 3000 रुपये की मासिक पेंशन दी जाएगी। तो 18 से 40 वर्ष आयु के बीच में लोगों के लिए था ये, नाम था पीएम कर्मयोगी मानधन योजना। फिर बात करेंगे पीएम किसान सम्मान निधि योजना की। तो अंतरिम बजट 2019 में इसकी घोषणा हुई थी पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा।
उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले से, ठीक, मतलब 2019 में इसकी घोषणा हुई थी और 24 फरवरी 2019 को इसे लॉन्च किया गया था। योजना के अंतर्गत क्या होता है आपको अच्छे से पता होगा। इसके अंतर्गत जो हमारे देश के किसान हैं उनको तीन किस्तों में छह हजार रुपए की वित्तीय सहायता दी जाती है। तो पीएम किसान सम्मान निधि योजना इसका नाम है। गोरखपुर से ये लॉन्च हुई थी चुनाव के पहले 2019 में और इसके अंतर्गत छह हजार रुपए दिए जाते हैं किसानों को। अब बात करेंगे प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना की। तो ये जो स्कीम है इसको झारखंड की राजधानी रांची से 12 सितंबर 2019 को लॉन्च किया गया था पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। इस योजना का लक्ष्य क्या था? देखिए, इसमें यह कहा गया था कि अब जो हमारे किसान हैं उनको हम लोग देंगे पेंशन। तो 18 से 40 वर्ष के जो किसान हैं वो अपनी आयु के अनुसार, मतलब आयु के अनुसार 55 से 200 रुपए का प्रीमियम देंगे और इस योजना से जुड़ सकते हैं। जब उनकी एज 60 वर्ष की हो जाएगी तो उनको यहाँ पर 3000 रुपए की मासिक पेंशन योजना के अंतर्गत दी जानी है। अब बात करेंगे प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना। तो ये कोई बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है कि योजना के अंतर्गत जो हमारे प्रवासी भारतीय हैं उनको यहाँ पर भारत के तीर्थ स्थानों पर घूमने के लिए सरकार के द्वारा मदद की जाएगी। 24 जनवरी 2019 को वाराणसी से इसकी शुरुआत की गई थी। अब बात करेंगे अटल भूजल योजना की। तो पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अटल जी के जन्मदिवस पर 25 दिसंबर 2019 को इसे लॉन्च किया गया था। कब लॉन्च किया गया था? 25 दिसंबर 2019 को। तो विश्व बैंक हमारे इसमें सहायता कर रहा है। इसके अंतर्गत हमारे वे राज्य जहां पर वाटर लेवल काफ़ी ज़्यादा नीचे जा चुका है वहां पर ग्राउंड वाटर को रिचार्ज किया जाएगा। तो अटल भूजल योजना इसका नाम है। 25 दिसंबर 2019 को लॉन्च किया गया था। अब बात करेंगे पीएम श्रम योगी मानधन योजना की। तो आपने देखा पहले कर्म योगी था, फिर श्रम योगी था, फिर किसान वाला था। तो ऐसे तीन स्कीम है। तो इसे 15 फरवरी 2019 को लॉन्च किया गया था। ये किसके लिए है? तो ये हमारे है असंगठित क्षेत्र के जो मजदूर हैं। अगर असंगठित क्षेत्र के मजदूर जिनकी एज 18 से 40 वर्ष है और जिनकी आय 15,000 रुपये प्रति माह से कम है, तो ऐसे व्यक्ति यहाँ पर पेंशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनको भी 55 से लेकर के 200 रुपये का मासिक प्रीमियम देना होगा एज के अनुसार, और 60 वर्ष की आय के बाद में, मतलब आयु के बाद में इनको 3000 रुपये की मासिक पेंशन दी जाएगी। तो ध्यान रखेंगे, श्रम योगी मानधन योजना इसका नाम है और ये हमारे अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लेबर के लिए शुरू किया गया था। अब बात करेंगे उन योजनाओं की जो कि 2020 में की गई थी घोषित। सबसे पहले आपका है पीएम वाणी योजना। तो ये ऑलरेडी कई बार पूछा जा चुका है। पीएम वाणी योजना का नाम है PM WiFi access network interface. तो इसमें सरकार ने ये कहा था कि जो भी हमारे लोकल किराना की दुकान है या जो अन्य स्थान है, जो पब्लिक प्लेस है, वहाँ पर इस प्रकार से हम लोग हॉटस्पॉट लगाएंगे वाईफाई का, जिससे लोग यहाँ पर इंटरनेट की सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। तो 9 दिसंबर 2020 को पीएम वाणी योजना की घोषणा की गई थी।
फिर बात करेंगे पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना की। तो मार्च 2020 में कोविड 19 महामारी के मद्देनजर इस योजना को लॉन्च किया गया था। क्या था योजना के अंतर्गत? तो इसमें कहा गया था सरकार के द्वारा कि जो हमारे 80 करोड़ भारतीय हैं उनको कोविड 19 के लॉकडाउन के दौरान मुफ्त अनाज का वितरण वितरण किया जाएगा। तो प्रति सदस्य को 5 किलोग्राम गेहूं या चावल का वितरण किया गया था। बाद में इसको फिर आने वाले समय तक के लिए बढ़ा दिया गया था। फिर बात करेंगे प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना की। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है, ध्यान रखेंगे 1 जून 2020 को इस योजना को लॉन्च किया गया था। इस योजना के अंतर्गत जो हमारे स्ट्रीट वेंडर हैं, यानी कि जो आपके रेडी खुमचे वाले लोग हैं, उनको दस हजार रुपये का कोलैटरल फ्री ऋण यहाँ पर दिया गया था। फिर बात करेंगे प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना की। तो 24 अप्रैल 2020 को पंचायती राज दिवस 2020 के अवसर पर नरेंद्र मोदी साहब ने इसको लॉन्च किया था। उद्देश्य क्या था इसका? तो इसका उद्देश्य था कि ग्रामीण क्षेत्र के जो मकान मालिक हैं उनके अधिकार संपत्ति संबंधित कार्डों के माध्यम से वितरण किए जाएंगे, यानी कि जो संपत्ति होगी उसके लिए उन्हें कार्ड का वितरण किया जाएगा और इसे 2020 से 24 तक पूरे देश में लागू किए जाने का टारगेट है। फिर बात करते हैं आत्मनिर्भर भारत अभियान की। तो मई 2020 में जो हमारे वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमन जी के द्वारा इसको घोषित किया गया था। बहुत सारे प्रोविजन इसमें थे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि उस दौरान 20 लाख करोड़ रुपए का एक आर्थिक पैकेज भी घोषित किया गया था भारत सरकार के द्वारा। फिर बात करते हैं मिशन कर्मयोगी की। तो 2 सितंबर 2020 को केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। उद्देश्य ये था कि जो हमारे देश में सिविल सर्विसेज हैं या अन्य केंद्रीय कर्मचारी हैं, राज्यों के कर्मचारी हैं, उनको हम लोग और ज़्यादा यहाँ पर ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे जिससे वे अपने कार्यों को और बेहतर तरीके से कर सकें। तो स्पेशल पर्पज व्हीकल भी बनाया गया था इस योजना के कार्यान्वयन के लिए। नाम इसका है मिशन कर्मयोगी। फिर बात करते हैं प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की। तो केंद्रीय बजट 2019-20 में इसकी घोषणा हुई थी और देश में मछली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए 2020 से 25 तक ये स्कीम चल रही है। तो डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज की ये योजना है जो कि 2020 से 25 के लिए चलेगी। फिर बात करते हैं उज्ज्वला 2.0 स्कीम की। तो ये जो हमारी स्कीम है इसको पिछले साल यानी कि 2021 में नरेंद्र मोदी जी के द्वारा फिर से लॉन्च कर दिया गया है। इस बार जो ये स्कीम है वह उत्तर प्रदेश के महोबा से लॉन्च हुई। उज्ज्वला जो है वो उत्तर प्रदेश के बलिया से लॉन्च हुई थी, ये लॉन्च हुई है महोबा से। इसमें क्या टारगेट रखा गया है? तो इसमें टारगेट ये है कि जो 1 करोड़ लाभार्थी हैं उनको हम लोग मुफ्त में गैस का कनेक्शन देंगे और उनकी जो पहली सिलेंडर होगी उसमें भरा हुआ गैस भी हम लोग देंगे मुफ्त में। तो ध्यान रखिएगा, नाम इसका है उज्ज्वला 2.0। तो इस प्रकार से हमने जितनी भी महत्वपूर्ण योजनाएं थीं उनको डिस्कस कर लिया है। फिर भी मैं आपको ये 100% गारंटी नहीं दे सकता हूं कि सारी योजनाएं कवर हुई हैं। आपकी कुछ योजनाएं हैं जो इस वीडियो में छूट भी गई हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि जब इसका अपडेटेड पार्ट आएगा कभी तो उसको हम लोग यहाँ पर इन योजनाओं को इंक्लूड करके डिस्कस कर लेंगे। बाकी Unacademy के ऊपर जरूर आप मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पर इन सभी का लाइव टेस्ट होता है। तो आपने यहाँ पर क्या खाया है, कितना आपने पचाया है, इस सभी का अगर आपको एनालिसिस चाहिए तो Unacademy के ऊपर आप मुझसे जुड़ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।